Hello friends, welcome back to my YouTube channel. और आज हम सीखेंगे vowel and consonant के बारे में। सो फ्रेंड्स, इसके पहले की वीडियो में मैंने आपको अल्फ़ाबेट के बारे में बताया था। सो, हमारे ए टू जेड अल्फ़ाबेट में टोटल छब्बीस लेटर होते हैं। इसमें से हमारा फाइव vowel होता है और इक्कीस consonant होते हैं। सो, हम देखते हैं कि हमारे कौन कौन से लेटर vowel हैं और कौन कौन से लेटर consonant हैं। फ्रेंड्स, इसमें से जो भी vowel होगा मैं उसमें सर्कल बना दूंगा। सो, हमारा ए vowel है, हमारा ई vowel है, हमारा आई vowel है, हमारा ओ vowel है, हमारा you vowel है। फ्रेंड्स, अब मैं इसके नेक्स्ट पेज पे vowel और consonant को राइट कर लूँगा। Vowels A, E, I, O, U. Friends, ये फाइव लेटर हमारे vowel हैं। और बात है consonant की, तो टोटल ट्वेंटी वन लेटर हमारे consonant होते हैं। तो चलिए अब हम consonant के बारे में डिस्कशन करते हैं। हमारा बी consonant है, सी consonant है, D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y and Z. Friends, हमने vowel और consonant लेटर को अलग करके लिख लिया है। हमारे टोटल फाइव vowel होते हैं और ट्वेंटी वन consonant होते हैं। फ्रेंड्स, फॉर एग्जांपल हमें इसमें से पता करना है कि कौन सा लेटर vowel है और कौन सा लेटर consonant है। सो काउ, इसमें से कौन सा लेटर vowel है और कौन सा लेटर consonant. सो हमारा लेटर ओ vowel है और हमारा लेटर सी और डब्ल्यू consonant है। सेकेंड हॉर्स। फ्रेंड्स, इसमें से हमारा कौन सा लेटर vowel है और कौन सा लेटर consonant है। लेटर ओ और लेटर ई हमारा इसमें vowel है। एच आर एस consonant है। हमारा नेक्स्ट है स्काई। फ्रेंड्स, ये एक ऐसा वर्ड है जिसके अंदर vowel नहीं है। सो हम अपने चलते हैं एग्जाम्पल नंबर फोर की तरफ। एप्पल। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा लेटर ए vowel है और हमारी पी consonant है, लेटर एल भी हमारा consonant है और लेटर ई vowel है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए क्योंकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। Thank you.